नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं the HFF अड्डा और मैं हूं विवेक तिवारी। इस वक्त की एक अपडेट आ रही है, सीधे लिए चलते हैं अपने जानकार के पास। जी बताएं।
जी बिल्कुल विवेक, एक बड़ी खबर है यहाँ पर Mukesh Ambani को लेकर। Mukesh Ambani को लेकर एक खबर हाल ही के दिनों में आई थी, जिसमें उनके घर के बाहर एक एसयूवी यानी कि गाड़ी देखी गई थी, जिसमें भारी मात्रा में एक तरीके से विस्फोटक सामग्री ही कही जाएगी, जिलेटिन की रॉड्स करीब 20 मिली थी। उसे लेकर लगातार जांच जारी थी कि आखिर ये किसका कांड है, क्योंकि उस शख्स ने जिसने ये कार यहाँ पर छोड़ी थी उसके बाद एक इनोवा कार में वो बैठकर यहाँ से निकल गया था। तो ये माना गया कि इस कार के अलावा भी एक और कार है और उसके अलावा भी कई लोग जो हैं वो इस वक्त मुंबई में मौजूद हैं जो Mukesh Ambani के खिलाफ एक बड़ी साजिश रचने की कोशिश कर रहे हैं। और अब इसे ही लेकर एक बड़ा अपडेट आया है, जहां पर jaish ul hind नाम के एक संगठन ने Mukesh Ambani के साथ जो ये घटना हुई या ये जो साजिश रची गई इसकी जिम्मेदारी ली है। एक अननोन संगठन है ये, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी फिलहाल उपलब्ध नहीं है, लेकिन इस संगठन ने जो जिम्मेदारी लेते हुए जो कुछ कहा है वो मैं आपको बता देता हूं। दरअसल इस संगठन ने टेलीग्राम ऐप के ऊपर एक मैसेज भेजा है और कहा है कि जो गाड़ी Mukesh Ambani के घर के बाहर मिली थी वो सिर्फ एक ट्रेलर है और बड़ी पिक्चर जो है वो अभी भी आना बाकी है। साथ ही इस संगठन ने अपने टेलीग्राम मैसेज में ये भी लिखा है कि जो भाई जिसने की गाड़ी यानी कि एसयूवी गाड़ी जो है उस जगह पर प्लेस की थी, उस जगह पर खड़ी की थी, वो भाई अपनी सुरक्षित जगह पर पहुंच गया है। ये सिर्फ एक ट्रेलर था और अभी भी इसके अलावा एक बड़ा कदम जो है वो उठाया जाना बाकी है। यानी कि जो शख्स इस गाड़ी को यहाँ छोड़कर गया था वो अपने सुरक्षित अड्डे पर पहुंच चुका है। साथ ही विवेक, इसमें सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि इसमें बाकायदा धमकी भी दी गई है। धमकी दी गई है Mukesh Ambani के बेटे को। कहा गया है कि एक एसयूवी से वो Mukesh Ambani के बेटे को उड़ा देंगे और इसके एवज में Mukesh Ambani से पैसे की डिमांड की गई है। साथ ही कहा गया है कि ये पैसा जो है वो बिटकॉइन के थ्रू, यानी कि बिटकॉइन एक करेंसी होती है, उसके थ्रू जो है ये पैसा उन्हें ट्रांसफर किया जाए। साथ ही जो जांच एजेंसियां हैं उन्हें भी बाकायदा इसमें चुनौती भी दी गई है। कहा है कि रोक सको तो रोक लो। तो ये अपने आप में एक बड़ी बात है। खासतौर पर जो कहा गया है कि अगली बार ये जो एसयूवी है वो तुम्हारे बेटे की कार को टक्कर मारेगी अगर तुमने हमारी मांगे पूरी नहीं की। साथ ही ये भी कहा गया है कि तुम लोगों को यानी कि अंबानीज को पता है कि क्या करना है, बस पैसों को ट्रांसफर कर दो जैसा कि तुमसे कहा गया है। वैसे विवेक, आपको ये भी बता दूं कि उसी का फॉलोअप है जब उस कार से भी इसी तरह का एक लेटर बरामद हुआ था। उस लेटर में नीता अंबानी और Mukesh Ambani को कहा गया था कि मुकेश भैया और नीता भाभी ये तो सिर्फ ट्रेलर है। तो ये एक अपने आप में एक बड़ा डेवलपमेंट है इस मामले में। जो अंटीलिया के बाहर कार पाई गई थी उसे लेकर एक संगठन ने अब आखिरकार इसकी जिम्मेदारी ली है। साफ तौर पर पैसों की डिमांड की है और बेटे को यानी कि Ambani के वारिस को, Ambani के बेटे को मारने की, यानी कि एक तरह से अगर विवेक अगर कंपेयर करके मैं आपको बताना चाहूँ कि पुलवामा में जिस तरीके से हमला हुआ था कि हमारे जवानों के काफिले को एक विस्फोटक से लदी हुई कार से एक आत्मघाती हमलावर ने टक्कर मारी थी, उसमें हमारे 40 जवान जो है वो शहीद हो गए थे। कुछ उसी अंदाज में यहाँ पर धमकी देने की कोशिश की और कहा है कि अगर पैसे को नहीं ट्रांसफर किया गया तो फिर बेटे के खिलाफ इस तरह का कदम जो है वो भविष्य में उठाया जाएगा। तो एक बड़ी अपडेट है, देश के सबसे अमीर इंसान, सबसे अमीर शख्सियत Mukesh Ambani के खिलाफ इस तरह की चुनौती इससे पहले सुनने में नहीं आई। तो ये फिलहाल एक बड़ा अपडेट, आगे भी शायद इस पर बहुत सारी अपडेट्स आनी बाकी हैं। सिक्योरिटी एजेंसी जाहिर तौर पर इसे ट्रेस करने की कोशिश करेंगे। टेलीग्राम ऐप के जरिए इस धमकी को दिया गया है। आगे विवेक जो भी अपडेट होगी मैं आपके साथ साझा करता रहूंगा। जी।
जी बिल्कुल, आपकी क्या राय है? आप भी कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पर कमेंट करिए। धन्यवाद।